नमस्कार दोस्तों विजय दिसमी की बहुत सारी सुपकामना है आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों आजम चर्चा करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जी हां ब्लड इंफेक्शन या आप क्या सकते हैं ब्लड प्यूरी फायर क्या हम यू यह आप देख सकते हैं और दुसरी जो मेरी फेवरेट है और मैं सेपरेटली यूज करता हूं एक मदर टिंचर जिसे मैं इचनीशिया अगस्थ फोजिया के नाम से हम लोग जानते हैं तो यह दो दवाएं हैं इनका हम आज रिव्यू करेंगे इनके अंदर क्या-क्या दव लेगा अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दवा दें जिससे की नया वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन का मैसेज मिल जाए तो दोस्तों हम शुरू करेंगे और 60 के साथ इसके उपर लिखा गया है कि यह एक ब्लड प पर काफी अच्छा इसका रोल है पर जो सेपरेटली इटैलिक्स में लिखा हुआ है हमारी बोरिग मेडिका में कि यह जो मेडिसीन है दोस्तों जर्मलाइजड वीकनेस बॉड़ी की किसी भी इंफेक्शन के चलते चाहे वो मेंटल वीकनेस हो चाहे वो फिजिकल वीकनेस हो यह आपकी बॉड़ी में ट्रेंबलिंग कपका हट सी हो रही है आपका हाथ पर खांप रहा इंफेक्शन के चलते या फिर आप जब कोई काम करते तो आपका उसमें मन नहीं लगता है और चाहे वो केस जो जो भी हो दोस्तों कई बार ऐसा होता है फीवर के केस में या कई ब आपके साथ कोनियम मैं 200 की सिर्फ 2-3 खुराग दी और पेशेंट नॉर्मल रूटीन में वापस आ गया है तो इन जर्नलाइज वीकनेस और माइंड बॉड़ी सरीर और दिमाग की वीकनेस कमजूरी के अवस्था में हम लोग को यूज करते हैं उसी के साथ जैसा मैंने कहा क कोनियम मैकुलेटर में बहुत ही अच्छी दवा है जो कि जर्नलाइज पूरी सरीर में हमारी ग्रंतियों पर ग्लैंड पर जहां भी ग्रोथ हो रहे हो बढ़ रहा हो कुछ भी ट्यूमर टाइप बन रहा हो तो बहुत ही अच्छा काम करते तो किसी भी इंफेक्शन के चलते अगर किसी गाठ का फॉर्मेशन है यहां तक कि वह गाठ अगर कैंसर बन रही है तो इस प्रकार के ब्लड इंफेक्शन में भी दोस्तों इसको फुलेरिया नोडोसा का यूज हम लोग करते हैं नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं दोस्तों हिपर सल्फ हिपर सल्फ दोस्तों बह गर्द कम हो जाता पर मवासा बना रह जाता है तो हिपर सल्फ महां पर हमारी च्वाइस ऑफ मेडिसिन होती है नेक्स्ट आगे पढ़ते हैं इसी तरह दोस्तों जुगलेंस आर करके दवा है यह इसके अंदर पढ़िए जुगलेंस दोस्तों हमारे पिंपल एकने इसमें का अछा काम कर सकती है या अगर किसी को यूरिनेरी इंट्पेक्शन पत्री के केस में रिनल ही इस्टोन की करें पिशाम में जलन चिलकन के केस में प्लस अगर और किसी और रिकरेंट बॉयल अकने मैं सेपरेटली इसको काफी जादा प्रिफर करता हूं सरस सार सेफरीला 200 पां के infection की वजह से आपको skin की कोई समस्य आती है तो यह हीपरसल्फ है जो की cover करेगी जो की cover करेगी और जुगलेंस है जो की skin के action को cover करेगी नेख्स दोस्तों एक और दवा है Gallium Aparin गैलिम एपराइन भी दोस्तों urinary system पे काफी जादा अच्छा result इसका रहता है पथरी के केस में भी हम इसे देते हैं सिस्टाइटिस के केस में अगर ब्लैडर में अगर किसी को infection की वज़े से पिशाब नहीं पास और यह दर्द हो रहा है तो गैलिय में पराइन वहां पर दे सकते हैं नेक्स दोसके अंदर जो दवा मिलाए गए है वो है अरीनिया डाइडीमा अरीनिया डाइडीमा दोस्तों एक प्रकार के पॉइजन से बनी है जब इसको ट्राइचुरेट किया गया और ड्रग प्रूविंग की गई तो काफी ज़्यादा अच्छे सिंटम निकल के हैं अरीनिया डाइडीमा दोस्तों जैसा कि मैंने बताए एक तरह के पॉइजन को पॉटेंटाइज करके बनी हुई दवा है तो हमारे नियूरेल्जिक सिस्टम पर हमारे नसों वाले सिस्टम पर इसका काफी ज़्यादा अफेक्शन होता है अगर किसी को वीकने सारी नसों में बीमारी की वज़े से को इन्फेक्शन हुआ और नसे उसकी काफ को दर्द है तो अरीनिया महां पर काफी अच्छा हज़र्ट दे देती है नेक्स्त दोस्तों इसके अंतर मायोसैटिस ऑरभरेंस दोस्तों मायोसैटिस और वर्स यह बहुत अच्छी दवा जो की कि सिस्टम पर किसी वी प्रकार का अगर कंजिशन है चाहे वह हमारे सीने में बलगम जमा है या फिर सूखा पाने ड्राइ कफो या इस पूटम वाली कफो दोनों ही केस में मायोसाइटिस काफी अच्छा रिजल्ड देते हैं तो दोस्तों यहाँ पर ऐसे ब्लड प्यूरिफायर इसने बहुत सारे एंगिल को कवर किया हमारी नसों को नर्वस सिस्टम को से अब्लब कवर किया हमारे रेस्पीरेटरी मैयोस एडिस एरवरेंज जो है मैरे रेस्पीरेटरी शिस्टम पर काफी यच्छा रिजल्ड दे रही है हिपर सल इसक्रोफुलरियोस नोडोसा जुगलेंस रीजिया यह हमारे सकिन वाले एक्शन पर काफी अच्छा नेक्स दोस्तों कोनियम मेकुलेट्यम और इसके फुलेरिया नोडोसाइक यह जो मेली हमारे ग्रंथियों पर काम करें तो ओवर ओल बॉडी में अगर ब्लड इंफेक्शन की वज़े से कुछ भी हो चाहिए वह हमारे सांस से संबंदित हो पेशाप से संबंदित हो यह हमारी संबंदित हो ग्रंतियों से संबंदित हो तो सके ब्लड यहAdd और आल ब्लड बाड़ी पर काम करता है चुछ और इहम सब पर कुछ आपको दिक्कत आ रहे हैं यहां तक की कैंसर के केसे में भी अगर अग्ली स्टेज कर तो वहां पर दर्द कम करने के लिए काम आता है और लास्ट के स्टेज में बहुत जादा पें हो रहा है तो अगर हम इचनीश्या दस बून सुबह दुपर शाम थोड़े से पान मिलाकर दे सकते हैं यहां तक कि बच्चा पैदा होने के बाद प्रप्यूरल सेप्टी सीमिया जो होता है दोस्तों समाने सेप्टी सीमिय अर्था खूल में किसी प्रकार का इंफेक्शन है उसके वज़े से दिक्कत आ रहे तो इचनीशी हम दे सकते हैं अगर भच्चा पैदा हुआ उसके बाद इस्ट्रियों में कई बार ऐसा देखा गया है कि डिलिवरी के बाद इंफेक्शन हो जाता है पेशन को कई सारे अलग अलग लक्षा कुसी को बुखार आ स्टेज में भी चाहिए कैंसर पहली स्टेज में हो या लास्टेज में हो पेन को कम करने के लिए चुकि यह ब्लड डिस्क्रेशिया अर्थार ब्लड की गंदगी को हटाने का काम करती है तो इसलिए ब्लड से संबंद जो भी इंफेक्शन होगा वहां पर बहुत यह ब्लड पूरिफायर के रूप में ओवर ऑल बॉड़ी पर काम करेगी और इस नीशिया सिर्फ और सिर्फ देखें तो ब्लड से संबंद है तो जो हमारी चाहिए स्कीन हो चाहिए वो कैंसर स्टेज हो वहां पर काम करें तो उमीद करता हूं यह वीडियो आपको समझ में आय है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरू दबादें धन्यवाद दोस्तों